तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम zerodha ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे अपने शेयर्स को सेल कर सकते हैं। अगर आपको टी पिन जनरेट करने में कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे जनरेट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पे पोर्टफोलियो सेक्शन में जाना है जहाँ पे हमारी होल्डिंग्स होंगी। तो मैं यहाँ पे टैप करता हूँ। अभी फ्रेंड्स देखिए, बाय डिफ़ॉल्ट तो मैं होल्डिंग्स में आ गया। अगर आप पोजीशन वाले सेक्शन में होगे तो आपने यहाँ पे टैप कर लेना, होल्डिंग्स पे आ जाओगे आप, ठीक है। मैं तो पहले यहाँ मान लीजिए यहाँ पे थे तो होल्डिंग्स पे टैप करोगे तो होल्डिंग्स में आ जाओगे। यहाँ पे फ्रेंड्स आपके शेयर्स दिख जाएंगे, जो भी आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है यहाँ पे दिख जाएगी। यहाँ पे आपको सारी होल्डिंग्स दिख जाती हैं आपकी, ठीक है। अभी आपने क्या करना है, जो शेयर आप सेल करना चाहते हो तो उस पर टैप करोगे और उसके बाद आप क्या करोगे, एग्जिट पे टैप करोगे। एग्जिट मीन सेल है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे ये एग्जिट बटन दिख रहा है, यहाँ पे आप टैप करोगे। अभी फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले क्वांटिटी फील्ड में आपको क्वांटिटी एंटर करनी है, कितनी आप सेल करना चाहते हो। जितने, जैसे अभी इस टाइम मेरे पास 26 क्वांटिटी है तो वो बाय डिफ़ॉल्ट 26 आ गई। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि मैं सारी की सारी क्वांटिटी सेल करूं, ये मेरे पे है कि मैं कम भी कर सकता हूँ। टोटल तो मेरे पास 26 है, लेकिन मैं चाहूँ तो 10 कर दूँ, 1 कर दूँ, 5 कर दूँ या पूरी पूरी 26 कर दूँ, मेरी मर्जी है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले क्वांटिटी फील्ड में क्वांटिटी एंटर करोगे जितनी सेल करनी है। मुझे सारी सेल नहीं करनी है, मैं सिर्फ आपको एक सेल करके दिखाता हूँ। उसके लिए मैंने टैप किया और एक सेल कर दिया, एक एंटर कर दिया। अभी फ्रेंड्स दूसरा ऑप्शन होता है मार्केट प्राइस पे सेल करना है या किसी डिजायर्ड प्राइस पे सेलेक्ट करना है। इस टाइम मार्केट प्राइस सेलेक्ट है। मार्केट प्राइस का मतलब है जो भी मार्केट में प्राइस चल रहा है उस पर मैं सेल करना चाहता हूँ, ठीक है। अगर आप किसी डिजायर्ड प्राइस पे करना चाहते हो तो आपने क्या करना है, ये वाले बटन पे टैप करना, यहाँ पे टैप करना और आपको क्या करे होगा कि यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कि प्राइस एंटर कर लो और जिस भी प्राइस पे आपने सेल करना है वो कर सकते हो। जैसे इस टाइम 60.61 चल रहा है तो मैं इसके नीचे का कोई भी प्राइस एंटर कर सकता हूँ या ऊपर का प्राइस, सॉरी इसके ऊपर का प्राइस एंटर कर सकता हूँ कोई भी। जैसे मैं चाहता हूँ कि जब स्टॉक 68 पे आ जाए, 70 पे आ जाए, 100 पे आ जाए, ये मेरी मर्ज़ी है। आज ही आ, मैं एंटर कर सकता हूँ यहाँ पे, ठीक है। एंटर करूँगा तो पेंडिंग ऑर्डर में ऑर्डर चला जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हो नहीं अभी ही सेल हो जाए क्विकली, तो आपने कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, ये बटन पे प्रेस करके यहाँ पे मेक श्योर करना है कि यहाँ पे मार्केट आ जाए। मैं करके दिखाता हूँ। यहाँ पे प्रेस किया और यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली आ गया है मार्केट। तो अभी हमारा ऑर्डर जब मैं सेल करूंगा तो ऑटोमेटिकली उसी टाइम मार्केट प्राइस जो भी प्राइस चल रहा है वहाँ पे सेल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स ये मेक श्योर करना कि लॉन्ग टर्म सेलेक्ट हो, क्योंकि आप होल्डिंग्स बेच रहे हो, इंट्राडे नहीं कर रहे हो अगर, ठीक है। ये होल्ड आपने बस ये मेक श्योर करना है ये वाला सेलेक्ट हो, ठीक है, लॉन्ग टर्म सेलेक्ट हो। उसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे देखिए यहाँ पे जाओगे।
और अभी ये वाले बटन को हमने प्रेस स्वाइप कर देना है और हमारा स्टॉक सेल हो जाएगा। मैं करके दिखाता हूँ। अभी देखिए फ्रेंड्स, अभी हमने यहाँ पे कंटिन्यू बटन पे प्रेस करना है। ये कह रहा है कि C D S L pin होनी चाहिए, अभी हमारे पास नहीं है, वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे जनरेट करना है। ठीक है, कंटिन्यू पे टैप करते हैं। अभी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा है फॉरगॉट CDSL pin, बस यहाँ पे हमने टैप करना है और हमारी पिन जनरेट हो जाएगी। मैं टैप करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे अभी हम क्लोज़ कर देंगे और हमें टी पिन, ये देखिए मेरी टी पिन मुझे एसएमएस के थ्रू आ गई। बस इतना ही काम है टी पिन जनरेट करने के लिए। ठीक है, तो अभी हमारे पास टी पिन आ चुका है, तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे कंटिन्यू टू CDSL पे टैप करेंगे। अभी अपना टी पिन एंटर करेंगे जो हमें अभी एसएमएस के थ्रू मिला है। टी पिन एंटर करने के बाद ये वेरीफाई बटन दिख रहा है, यहाँ पे टैप करेंगे और देखिए फिर से हमारे पास ऑप्शन आ गया है click here to generate T pin. अगर आप पिछले लिंक पे नहीं क्लिक किया तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन दोबारा वही सेम ऑप्शन मिलता है हमें। अगर यहाँ पे क्लिक करोगे तो फिर टी पिन जनरेट हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हमारे पास टी पिन है तो मैं यहाँ पे वेरीफाई पे टैप कर रहा हूँ। तो अभी हमें आएगा वन टाइम पासवर्ड हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे स्टॉक्स को सेल करने का, ये फाइनल ऑथराइजेशन होता है। तो देखिए ओटीपी आ गया है, तो ओटीपी एंटर हो गया। अभी हमने क्या करना है फ्रेंड्स, ये वेरीफाई बटन है, यहाँ पे हम टैप करेंगे। That is it, authorization executed. अभी हम ओके पे टैप करेंगे। तो अभी फिर से सेम स्क्रीन पे आ गए हैं। तो अभी हम एक बार लास्ट टाइम वेरीफाई कर लेंगे, एक स्टॉक सेल करना है और मार्केट प्राइस पे सेल करना है, लॉन्ग टर्म सेलेक्टेड हो ये देख लेना है। और अभी बस हमें यहाँ पे स्वाइप करना है और हमारा स्टॉक सेल हो जाएगा। मैं करके दिखा देता हूँ, ये स्वाइप किया मैंने, सेल, ओके, इतना इजी था, अभी सेल हो गया। अभी हम यहाँ पे देखोगे कि पहले मेरी 26 क्वांटिटी थी, ये वाली 26 क्वांटिटी थी, अभी 25 हो चुकी है क्योंकि मैंने एक सेल कर दिया है। अभी उसको कैसे देखना है, उसके लिए आप यहाँ पे पोजीशन सेक्शन में जाओगे, ठीक है, पोजीशन सेक्शन में जाओगे तो सबसे टॉप पे आप देख सकते हो ये वाला लिख, ये मैंने अपना एक स्टॉक सेल किया है और आपको यहाँ पे ही दिखेगा आपका ये, यहाँ पे देखिए आपको दिख जाएगा कि आपका एक स्टॉक सेल हो चुका है। और यहाँ पे आपको प्रॉफिट लॉस भी दिखेगा, ठीक है, उसको आपने इग्नोर करना है, वो किसी मायने का नहीं है आपके लिए, आपने कंफ्यूज नहीं हो जाना है कि ये क्या नई ट्रेड लग गई है, कुछ नहीं, आपको डोंट वरी। आप यहाँ पे देखिए ये लिखा हुआ ना सोल्ड होल्डिंग्स, हमने होल्डिंग सेल की है, तो इस यहाँ पे जो भी प्रॉफिट दिख लॉस दिख रहा है वो मायने नहीं रखता है, वो रियल में नहीं है, वो सिर्फ इनका सिस्टम ही ऐसा होता है कि दिखाता है।
कि आज की ट्रेडिंग एक्टिविटी क्या हुई है आपकी, ठीक है। सो यही प्रोसेस था। इस प्रोसेस के द्वारा आप अपने स्टॉक्स को सेल कर सकते हो। मैंने आपको सी डी एस एल पिन भी जनरेट करना सिखा दिया है। इसी तरह अगर आप चाहो यहाँ पे होल्डिंग्स में जाओ, और स्टॉक सेल करने, और स्टॉक सेल कर दो, क्वांटिटी एंटर करो, मार्केट प्राइस करो, लॉन्ग टर्म सिलेक्टेड रखो, स्वाइप कर दो और टी पिन एंटर करो, आपका स्टॉक सेल हो जाएगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में पूछना, मैं आपको ज़रूर आंसर करूँगा। और एक और फाइनल चीज़ बता दूँ, यहाँ पे स्टॉक आपने सेल कर दिया है, लेकिन अब अगर आप फंड में जाओगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि अभी पैसे नहीं आए हैं आपको। आपने जो स्टॉक सेल किया होगा वो उसके पैसे अभी नहीं आएंगे, ठीक है। उसके पैसे आएंगे सेटलमेंट के बाद। वो कब होता है? शाम को जब मार्केट बंद हो जाएगा उसके बाद सेटलमेंट होगा, डीमैट अकाउंट का सेटलमेंट होगा, और कल, कल जब मार्केट खुलेगा तो मार्केट खुलने के बाद आपके पैसे आपके यहाँ पे दिख जाएंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे आप विड्रॉ पे टैप करके अपने पैसे निकाल सकते हो अपने बैंक अकाउंट में। So thank you very much for watching this video.